नमस्कार, Sai Son Study Zone में आप सभी लोगों का स्वागत है और रहीम कवि के दोहे के साथ हम लोग फिर उपस्थित हैं। आइए आज के दोहे में रहीम जी क्या कहते हैं इसको पढ़ते हैं, समझते हैं और सीखने की कोशिश करते हैं। रहीमन जिहवा बावरी कह गई सरग पतार। रहीमन जिहवा बावरी कह गई सरग पतार, आपू तो कही भीतर गई जूती खात कपाल। ये एक बहुत ही खूबसूरत दोहा है रहीम जी का, जिसमें रहीम कवि इस बात की शिक्षा देते हैं कि मनुष्य का जो शरीर है उसमें फाइव सेंस ऑर्गन्स हैं, जिसमें एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सेंस ऑर्गन है tongue. Eye, ear, nose, tongue, skin, ये फाइव सेंस ऑर्गन्स हैं। इसमें एक जीभ है टंग, और इसी के वजह से हम शब्दों का उच्चारण करते हैं। तो जीभ के वजह से हम बोलते हैं, हम बोल सकते हैं, और बोलने के क्रम में कभी-कभी हम इस बात को भूल जाते हैं और और शब्द निकल जाते हैं। ऐसे शब्द का उच्चारण हो जाता है जिससे सामने वाला, सुनने वाला बुरा, उसे बुरा प्रतीत होने लगता है, वो दुखी हो जाता है, उसे ऐसा प्रतीत होने लगता है कि बोलने वाला मेरा अपमान कर रहा है। बड़े बुजुर्ग, स्कॉलर्स, दार्शनिक, अनुभवी लोग इस बात को बोलते हैं कि यही मुँह है जो सम्मान दिलाता है और यही मुँह है जो अपमान भी होता है, पिटाई भी हो जाती है। तो इस दोहे के माध्यम से रहीम कवि इस बात को बताना चाहते हैं कि जो मनुष्य का जीभ है, जिह्वा है, वो बावरी है। और बावरी कहने का मतलब जिसके पास सोचने की क्षमता बहुत बेहतर नहीं है और कहने के बाद वो भीतर चली जाती है, मुंह के भीतर अपने आप को प्रोटेक्ट कर लेती है। लेकिन सामने पड़ता है इंसान, किस तरह का शब्द उसने इस्तेमाल किया, अच्छा या बुरा, मीठा या कड़वा, सम्मानजनक या अपमानजनक, अब इसका फल उसे भुगतना पड़ जाता है। तो यही मुंह है जो पान खिलाता है और यही मुंह है जो पिटाई खिला देता है, अपमान हो जाता है व्यक्ति का, उसकी दुर्दशा हो जाती है। तो हमें कभी भी बोलने से पहले सोच समझ कर बोलना चाहिए, बोल को तराजू पर तौल कर बोलना चाहिए और हो सके तो नहीं भी बोलना चाहिए। बहुत बोलने की भी आवश्यकता नहीं है, जितना ज़रूरत हो उतना ही बोलना चाहिए। कम बोलने वाला इंसान से ज़्यादा गलती नहीं होती है, लेकिन ज़्यादा बोलने वाला टॉकेटिव पर्सन जो होता है वो बोलने के क्रम में इतना खो जाता है, इतना डूब जाता है कि कब क्या उसके मुंह से निकल गया वो इस बात को नज़रअंदाज कर देता है, वो समझ नहीं पाता है। तो हमें हमेशा ही इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो शब्द मुंह से निकल रहे वो बेहतर निकले और सामने वाले पर बुरा प्रभाव न डाले। तो रहीमन जिहवा बावरी कही, कही गई सरग पतार, आपू तो कही भीतर गई जूती खात कपाल। तो कभी भी पिटाई की नौबत ना आए, अपमान की नौबत ना आए, सोच के बोले, समझ के बोले, मीठा बोले और हो सके तो कम बोले या नहीं बोले। तो इस तरह से हम लोगों ने रहीम कवि के एक दोहे का अध्ययन किया। एक दोहा और भी हम लोग पढ़ते हैं। नाद रिझी जन देत मृग, नरधन हेतु समेत। नाद रिझी तन देत मृग, नाद रिझी तन देत मृग, नरधन हेतु समेत, ते रहीम पशु ते अधिक, रीझेहु कछु न देत। ये बहुत ही ब्यूटीफुल कपलेट है रहीम जी का, जिसमें रहीम जी कहते हैं कि हिरन मृग संगीत पर मुग्ध होकर शिकारियों को अपना जीवन तक दे देता है, अर्थात अपना अस्तित्व समर्पित कर देता है, तथा मनुष्य दूसरों पर प्रसन्न होकर धन संपत्ति उसे दे देता है और उसका हित भी करता है, किंतु जो दूसरों पर प्रसन्न होकर भी उसे कुछ नहीं देते वह पशु से भी गए गुजरे हैं, पशु से भी गिरे हैं। तो इस बात का हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि जो व्यक्ति अच्छा है और उसके अंदर क्वालिटी है और उसने आपको प्रभावित किया है तो हमें उसे ज़रूर पुरस्कृत करना चाहिए। Thank you very much.